पंजाब में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी ने जिस तरह से चुनावी मोर्चा संभाला है और ख़ास तौर पर अगर देखा जाए तो पंजाब में कांग्रेस पार्टी के अंदर मचे घमासान को सुधारने का जो कदम उठाया है, इसे देखकर ऐसा लगता है कि वाकई में सोनिया गांधी ने चुनाव से पहले ही कदम उठाते हुए कांग्रेस की जीत के लिए आगे का रास्ता तैयार कर दिया है। आपको बता दें कि जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि कहीं ना कहीं अगर बात करें तो navjot singh sidhu और कैप्टन के बीच जो है वो पूरी तरह से दोस्ती करवाने का काम सोनिया गांधी कर सकते हैं। आपको बता दूं कि जिस तरह से देखने को मिला था पंजाब के मुख्यमंत्री captainamarinder singh ने navjot singh sidhu को पंजाब कैबिनेट में जगह देने से मना कर दिया था और कुल मिलाकर देखा जाए तो navjot singh sidhu कैप्टन अमरिंदर से बहुत ज़्यादा नाराज़ दिखाई दे रहे थे। सिद्धू और कैप्टन की लड़ाई इतनी छिड़ गई थी कि पंजाब में अब बड़ा बवाल होता नजर आ रहा है। ऐसे में जब बात दिल्ली तक पहुंची और बात सोनिया गांधी को पता चली तो उन्होंने फौरन पंजाब के मामले को अपने हाथ में ले लिया और पंजाब की स्थितियों को सुधारने का वो काम करती नजर आ रही हैं। आपको बता दें कि navjot singh sidhu को जिस तरह से पंजाब कैबिनेट के अंदर जगह नहीं मिल पाई, हो सकता है कि अब सोनिया गांधी navjot singh sidhu को पंजाब कैबिनेट में जगह दिलवा दें। अगर navjot singh sidhu को पंजाब कैबिनेट के अंदर जगह मिल जाती है तो इसका सीधा सीधा मतलब ये होगा कि कैप्टन अमरिंदर ने सोनिया गांधी के आगे घुटने टेक दिए। अभी तक देखने को ये मिल रहा था कि कैप्टन अमरिंदर सोनिया गांधी की बात भी नहीं मान रहे थे और जिस तरह से देखा जाए माहौल बहुत ज़्यादा अलग होता हुआ नज़र आ रहा था। और कहीं ना कहीं स्थितियों की हम बात कर लेते हैं तो स्थितियां तो इस तरह की थी कि पंजाब में बहुत ज़्यादा कांग्रेस पार्टी के अंदर मंत्रियों के बीच जिस तरह से वाद विवाद दिखता नजर आ रहा था, जिस तरह से कुल मिलाकर देखा जाए तो स्थितियां अलग होती नजर आ रही थी। लेकिन अब मौजूदा हालात को जिस तरह से सोनिया गांधी ने संभाला है, जिस तरह से चुनाव की पूरी कमान उन्होंने हाथ में संभाली और पंजाब में चल रहे पार्टी नेताओं के बीच जो अनबन दिख रही थी उसको संभालने का काम जो करती नजर आ रही है, उससे साफ पता चल रहा है कि सोनिया गांधी ने यहाँ पर पूरी तरह से मोर्चा संभाल लिया है। वैसे आपको बता दें कि स्थितियां जो है वो इस तरह की बात कर रही हैं कि कहीं ना कहीं जो कैप्टन अमरिंदर हैं वो अब सोनिया गांधी के आगे झुकते नजर आ रहे हैं। वहीं navjot singh sidhu की किस्मत एक बार फिर खुलती नजर आ रही है।
दरअसल अगर देखा जाए तो navjot singh sidhu ने पहले भी पार्टी आलाकमान से ये बात कही थी कि उन्हें पंजाब कैबिनेट के अंदर जगह मिलनी चाहिए, लेकिन जिस तरह से देखा जाए तो navjot singh sidhu को ये देखने को मिला कि पार्टी आलाकमान भी इस पर कोई कदम नहीं उठा पा रही और कुल मिलाकर देखा जाए तो जिस तरह से स्थितियां ये कह रही थी कि कहीं ना कहीं माहौल जो है वो बहुत ज़्यादा अलग हो चुका है। सिद्धू पूरी तरह से पार्टी आलाकमान से भी नाराज़ दिखाई दे रहे थे, इसके साथ ही साथ कैप्टन से भी नाराज़ थे। यानी कि देखा जाए तो जिस तरह से सिद्धू की नाराज़गी पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी पर दिखती नज़र आ रही थी और कुल मिलाकर देखा जाए तो जिस तरह से मौजूदा समय को देखते हुए कहीं ना कहीं पूरी तरह से navjot singh sidhu पार्टी आलाकमान से दिखाई दे रहे थे। इसका मतलब ये है कि पार्टी आलाकमान को इस बात की भनक लग गई थी कि अगर सिद्धू का मामला इसी तरह से आगे बढ़ता चला गया और सिद्धू इसी तरह से पार्टी के खिलाफ विरोध करते रहेंगे तो आगामी चुनाव में उन्हें बड़ा झटका लग सकता है। यही वजह है कि अब पूरी तरह से सोनिया गांधी ने मोर्चा संभाल लिया और कहीं ना कहीं navjot singh sidhu को कैबिनेट में जगह दिलवाने की बात करते दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि फिलहाल पंजाब के अंदर स्थितियां कुछ इस तरह की हैं कि कैप्टन अमरिंदर ने अपने समर्थकों को ये साफ तौर पर कह दिया कि वो navjot singh sidhu के खिलाफ कोई बयानबाजी नहीं करेंगे, यानी कि navjot singh sidhu के खिलाफ किसी तरह का कोई बयान नहीं दिया जाएगा, क्योंकि पंजाब में अगले साल होने वाले चुनाव से पहले कैप्टन अमरिंदर किसी तरह का कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहते। आपको बता दें कि जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि स्थितियां बहुत ज़्यादा अलग तो हो ही रही हैं, लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो कैप्टन अमरिंदर और navjot singh sidhu के बीच अब धीरे धीरे दोस्ती की पहल दिखाई दे रही है। लेकिन अभी तो फिलहाल ये देखना होगा कि क्या सोनिया गांधी कैप्टन और navjot singh sidhu के बीच दोस्ती करवा पाएंगी। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कहा जाए तो स्थितियां ये कहती हुई दिखाई दे रही हैं कि जिस तरह से माहौल नज़र आ रहा है और जिस तरह से अगर देखा जाए तो स्थितियां ये हैं कि फ़िलहाल कैप्टन जो है वो पूरी तरह से सिद्धू का बाइकॉट करते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि navjot singh sidhu जिस तरह से कई मामलों में मौजूदा समय के अंदर फंसे, इसको देखते हुए कैप्टन जो है वो सिद्धू को पंजाब कैबिनेट में जगह नहीं देना चाहते। लेकिन आपको बता दें कि सोनिया गांधी के बड़े कदम से सिद्धू को अब पंजाब कैबिनेट के अंदर जगह मिल सकती है। खैर, ये तो आगामी समय बताएगा, लेकिन आपको बता दें पंजाब चुनाव से पहले कई राजनीतिक पार्टियां इस वक्त चुनाव जीतने के लिए तमाम तरह से उपाय करते दिखाई दे रहे हैं। जी हां, चुनाव जीतने के लिए तमाम राजनीतिक पार्टियों ने अपनी कमर कस ली है। एक तरफ जहां देखा जाए तो पूरी तरह से कांग्रेस एक अलग स्थिति में नजर आ रही है, पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर बड़े स्तर पर काम करते नजर आ रहे हैं, तो वहीं बीजेपी भी कई चुनौतियों का सामना कर रही है। खास तौर पर बीजेपी को पंजाब के अंदर किसानों का बहुत बड़ा सामना करना पड़ेगा। मौजूदा समय के अंदर जिस तरह से किसान मोदी सरकार से नाराज़ दिखाई दे रहे हैं, इसका सीधा सीधा असर चुनाव पर देखने को मिल सकता है। जी हां, आपको बता दें कि मौजूदा समय में देखने को मिल रहा है कि kisan andolan की वजह से कहीं ना कहीं बीजेपी को बड़ा झटका लगता नजर आ रहा है। अगर उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के पंचायत चुनाव में ही पता चल गया कि किस तरह से किसान मोदी सरकार के खिलाफ हैं और बीजेपी के खिलाफ हैं। तो ऐसे में हरियाणा और पंजाब के किसान भी मोदी सरकार के खिलाफ दिखते नजर आ रहे हैं। बीजेपी को पंजाब चुनाव में झटका लगने की बहुत बड़ी उम्मीद दिखती नजर आ रही है। ऐसे में अगर कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा कि कैप्टन अमरिंदर एक बार फिर पंजाब के मुख्यमंत्री बन सकते हैं। और अभी से देखा जाए तो पंजाब चुनाव के लिए कांग्रेस ने जो रणनीतियाँ बनाई हैं वो रणनीतियाँ कहीं ना कहीं बहुत बड़ी साबित होती नजर आ रही हैं। और सबसे बड़ी बात है वो ये है कि पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर मौजूदा समय के अंदर फूक फूक के कदम रख रहे हैं। जिस तरह से कैप्टन अमरिंदर फूक फूक के कदम रख रहे हैं, पार्टी नेताओं को सलाह दे रहे हैं और जिस तरह से पार्टी को एक साथ लेकर चलने का काम कर रहे हैं, यही बात जो है वो कांग्रेस के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। वैसे आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी ने पंजाब की जिम्मेदारी खुद संभाली और राजस्थान की जिम्मेदारी राहुल गांधी को दी है, क्योंकि राजस्थान में भी सियासी बवाल दिखता नजर आ रहा है। राजस्थान के अंदर जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच 36 का आंकड़ा देखने को मिल रहा है और साफ तौर पर कांग्रेस के में जिस तरह से बड़ी टूट राजस्थान में देखने को मिल रही है, इस टूट को संभालने के लिए पूरी तरह से राहुल गांधी को जिम्मेदारी सौंपी गई है। अब देखना ये होगा कि आगामी समय के अंदर किस तरह से राहुल गांधी हर स्थितियों को संभालते हैं और किस तरह से वो राजस्थान की जिम्मेदारियों को संभालते हुए वहां के मंत्रियों से बात करेंगे। यानी कि इस वक्त देखा जाए तो कांग्रेस कई स्तर पर काम करती नजर आ रही है। एक तरफ राहुल, एक तरफ प्रियंका और दूसरी तरफ प्रियंका गांधी, यानी गांधी परिवार पूरी तरह से चुनाव में जुट चुका है। इसके साथ ही साथ मंत्रियों को मनाने में भी जुड़े हुए हैं। SPN9 news room की रिपोर्ट।